एपिसोड नमबर 373-373 भगवान शिव ने जगत जन्नी पार्वती को इस प्रकार वो कथा सुनाई जो काक भुशुंडी ने गरुड का मोह भंग करने के लिए सुनाई थी प्रभु के चरित्र की संख्या अपरिमित है अपार जिनका वर्णन स्वयम सरस्वती भी नहीं कर सकती भवानी कृतकृत्य हुई उनके मन का संशे मिट गया शिराम के प्रताप का पून ज्ञान प्राप्त हो गया देही अवसर मुनिनारद आये कर तलबीन गावन लगे राम कर कीरति सदा नभीन माम वलोकय वंकज लोचन कृपा बिलोकनी सोच भी मोचन नील ताम रस स्याम काम अरी रदय कंज मत रंग मधु पहरी जातो धान बरुथबल भंजन मुनि सचन रंजन अघगंजन भूसुर ससिनव ब्रंद बलाहक असरन सरन दीन जन गाहक भूजबल बिकूल भार महिखन दित खर दूशन बिराध बध पंडित रावनारे सुख रूप भूप बर जय दस रख कुल कुमद सुधात सुझस पुराण बिधित निगमागम गावत सुरमुनि संत समागम कारुनीक ब्यलीक मद खंडन सब बिधिकू सलको सलामंदन करिमल मधन नाम ममताःन तुलसी रास प्रभु पाहिपन प्रेम सहित मुनी नारद बर निराम गुन ग्राम सोभा सिंधु रदय धरी गए जहां बिधिधा गिरिजा सुना हूं भी सद यह तथा मैं सब कही मोरी मती जथा राम चरित सत कोटि अपारा शुति सारदा नबर ने पारा राम अनन्त अनन्त गुनानी जन्म कर्म अनन्त नामामी जलसी कर महिरज गनी जाही रगुपति चरितन बरनी सिराही दिमल कथा हरी पद दायनी भगति होई सुनि अनपायनी उमा कहीं सब कथा सुहाई जो भुसुंदी खगपति ही सुनाई कच्छु कराम अबुन कहें बखानी अब का कहों सो कहां हु भवानी सुनि सुभ कथा हु माहरशानी बोली अति बिनीतम दुबानी दन्य दन्य में दन्य पुरारी सुनि उराम गुनभव भयावारी तुम्हरी क्रिपा क्रिपायतन अब क्रित क्रिप्यन अमोः जानि उराम प्रताप प्रभु चिदानन्द संदोह नात तवानन ससिस्रवत कथा सुधा रगु बेर श्रवन पुटनि मन पाग करि नहीं अघात मति धीर राम चरित जे सुनत हाई रस विसेश जाना तिहनाही चीवन मुक्त महामोनि जेवू अरि गुन सुनही निरंतर तेवू घव सागर चह पार जुपावा राम खठा ता कह द्रिह नावा बिशेश इनह कह पुनि खरी गुन ग्रामा श्रवन सुखद परुमन अभी रामा श्रवन वंत असस को जग माही जाही नरगुपती चरित सोहाई ते जड़ जीवनी जात्मा कभाती जिनह ही नरगुपती कथा सोहाई खरी चरित्र मानस तुह रावा सुनि मैनात अमिति सुखपावा तुम जो कही यह कठा सुहाई कागभ सुन्दि गरुड प्रतिगाई जी जात्मा करे मानस जीजस भुपती जीजस करती टाल कागभ возм 기ृत